नमस्कार, Capital TV का खास शो महाराष्ट्र फाइल्स देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। महाराष्ट्र में Marathi film Har Har Mahadev को लेकर जमकर बवाल मचा हुआ है। फिल्म तो रिलीज हो गई, लेकिन इसे सिनेमा घरों में चलाने नहीं दिया जा रहा। कई दर्शकों को थिएटर से बाहर निकाला गया, कहीं स्क्रीनिंग पर रोक लगा दी गई, कहीं मारपीट तो कहीं नारेबाजी। आरोप है कि फिल्म में शिवाजी महाराज को गलत तरीके से दिखाया गया है। Har Har Mahadev फिल्म को लेकर अब एनसीपी और एमएनएस के बीच भी राजनीति शुरू हो गई है। एनसीपी के कद्दावर नेता Jitendra Awhad ने गलत इतिहास दिखाने का आरोप लगाते हुए इस फिल्म का विरोध किया है, जबकि राज ठाकरे ने इस फिल्म की तारीफ की है। साथ ही अब बीजेपी ने भी एनसीपी पर निशाना साधा है। तो film Har Har Mahadev को लेकर क्यों मचा है हाहाकार, आज इसी पर चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
Film Har Har Mahadev को लेकर क्यों हो रहा है विरोध प्रदर्शन?
देखिए, इस विरोध के पीछे एक बड़ी वजह तो पॉलिटिक्स है, क्योंकि एनसीपी ने ये विरोध किया और एनसीपी के नेता ही सिनेमा घरों में जाकर तोड़फोड़ मचा रहे हैं, लोगों के साथ मारपीट भी कर रहे हैं जो सिनेमा देखने गए हैं।
जी। जी। जी।
दूसरी तरफ इसकी शुरुआत भी संभाजी ने की थी। संभाजी मतलब शिवाजी के वंशज हैं और राज्यसभा सदस्य भी रह चुके हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के सहयोग से गए थे।
जी। जी।
इस बार भी राज्यसभा का चुनाव लड़ा था उन्होंने, लेकिन लड़ने की बात जब हुई तो उसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने तो अपने सरप्लस वोट देने की बात कही, लेकिन शिवसेना से जब बातचीत चली तो शिवसेना ने कहा कि भाई हमारी पार्टी में आ जाओ तब हम आपको भेजेंगे।
जी।
अब वो अपने पॉलिटिक्स के लिए संघर्ष कर रहे हैं कि कहीं हमें भी राजनीति में जगह मिले।
जी।
इसके लिए उन्होंने एक तरीका अपनाया कि शिवाजी से संबंधित जो फिल्म आएगी उसका विरोध करेंगे। दूसरी तरफ एनसीपी अभी सबसे बुरे दौर से गुजर रही है।
जी।
एनसीपी में टूट की बातें सामने आ रही है और शरद पवार खुद भी इतनी बीमारी के हालत में मुंबई से अस्पताल से निकलकर सीधे शिरडी जाते हैं और शिरडी में क्या चिंतन बैठक चल रही है एनसीपी की।
जी।
अब चिंतन बैठक के दौरान कौन सी चिंता हो गई लोगों को कि लोगों ने सोचा कि एक नया मुद्दा निकालते हैं। बड़ी बात यह है कि इसमें सवाल उठाए जा रहे हैं कि इतिहास के साथ छेड़छाड़ की गई है, शिवाजी का चरित्र चित्रण जिस तरह से किया जाना चाहिए वैसा नहीं किया गया है, जबकि ये पूरी फिल्म ही जो बनी है वो हिंदुत्व के योद्धा के ऊपर बनी है, हिंदू हृदय सम्राट शिवाजी महाराज के ऊपर बनी है।
जी। जी।
उनकी वीरता के ऊपर बनी है, उनके जो सेना नायक हैं उनके ऊपर बनी है। अगर ये फिल्म विदेशों में बनती है तो उसकी चर्चा पूरी दुनिया में होती है। जैसे 300 टाइप की फिल्म बनी जिसमें 300 योद्धा जो थे वो हजारों के पर्सियन योद्धा के खिलाफ लड़ते हैं, रोमन साम्राज्य की सुरक्षा करते हैं और उससे वहां की वीरता का पता चलता है। फिल्म में यही दिखाया गया है। पावनगढ़ी का युद्ध जो है बीजापुर साम्राज्य के खिलाफ जो राज्य था जिससे शिवाजी की दुश्मनी चल रही थी और शिवाजी के वो गिरफ्तार करने के लिए अफजल खान को भी भेजा था। अफजल खान के कुछ सेनानायक थे वो भी उनके पीछे पड़े हुए थे और एक युद्ध का दिखाया गया है इसमें कि किस तरीके से यहाँ के 3 से 500 योद्धा जो हैं वो 12,000 से 15,000 सैनिकों को, जो मुस्लिम सैनिक है, उससे युद्ध करते हैं और जीतते भी हैं। ये एक बड़ी उपलब्धि है, बड़ी जीत दिखाया गया है जिसमें शिवाजी के स्वराज के सपने को पूरा करने के लिए पूरी फिल्म में ये दिखाया गया है कि कैसे उनके योद्धा तैयार थे जान देने के लिए। ये कहा जाता है कि फिल्म में कुछ डायलॉग्स भी हैं, उसमें बताया गया है कि दुनिया कोई भी बनाए समझदार लोग ही होगा, लेकिन इसे बचाने वाला जो होगा वो पागल ही हो सकता है। पागल होने का मतलब कि देशभक्ति में पागल, राष्ट्रभक्ति में पागल। वो लोग अपनी जान को जोखिम में रखकर युद्ध करते हैं। और इस पूरे फिल्म में दिखाया गया है कि फिल्म जो है वो हिंदुओं के कुछ योद्धा मुसलमानों की पूरी भीड़ को उसी तरह से भगाता है जैसे गीदड़ों के झुंड में शेर निकल जाए। भेड़िया गीदड़ के झुंड में अगर एक शेर की दहाड़ हो जाए तो उसके बाद पूरा बिखर जाता है, उनका जो भी झुंड में तिनके तिनके की तरह बिखर जाता है। इसमें यही दिखाया गया है। अब ये बात कैसे पच सकता है? इसके पीछे की मानसिकता कुछ और है। एनसीपी के नेताओं को कैसे ये स्वीकार होगा जो पहले से ही ये निर्धारित कर रखे हैं कि हम सो कॉल्ड सेकुलर हैं, हमें मुसलमानों का वोट चाहिए होगा। और इसमें तो सारी फिल्में जो बन रही है आजकल,
पर विरोध करने का ये कौन सा तरीका है, मारपीट करना?
बिल्कुल नहीं है। और लोकतांत्रिक तरीके से विरोध की बात तो भाजपा सरकार ने भी कही है, शिंदे और फडणवीस ने भी बोला है कि अगर लोकतांत्रिक तरीके से विरोध करना है, प्रदर्शन करना है, जैसे फिल्मों में भी चल रहा है, बाइकाट चल रहा है, कई फिल्में पसंद नहीं आई, जैसे आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा लोगों को पसंद नहीं आई क्योंकि आमिर खान ने भारत के खिलाफ ऐसी कुछ बातें कही।
जी बिल्कुल, बिल्कुल जी,
भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ कही, इंटॉलरेंस के मुद्दे पर कही थी बात, तो उसके खिलाफ एक बाइकॉट का आंदोलन चला, हम नहीं जाएंगे देखने के लिए।
बिल्कुल आप जाएं ना, आप थिएटर के बाहर शांतिपूर्वक विरोध प्रदर्शन कर सकते हैं, पर स्क्रीनिंग रोक देना, अंदर से लोगों को खींच के बाहर निकालना, मारपीट करना, ये विरोध करने का कौन सा तरीका है?
बिल्कुल वही तरीका है जो इसे दिखाता है। एनसीपी के नेताओं को अब लगने लगा है कि ऐसे ही हम बता सकते हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, तुम्हारे मतलब मुसलमानों के साथ, क्योंकि ये पूरी फिल्म शिवाजी पर बनी है।
जी। जी।
और एनसीपी के नेता जो बार-बार कह रहे हैं शिवाजी के खिलाफ ये फिल्म बनी है, शिवाजी को गलत तरीके से दिखाया गया है, ऐतिहासिक तथ्यों को तोड़ मरोड़ के पेश किया गया है, उनसे पूछना चाहिए।
लेकिन राज ठाकरे को फिल्म बहुत पसंद आ रही है।
बिल्कुल राज ठाकरे को भी है, शिंदे को भी है, भारतीय जनता पार्टी को भी है, इन लोगों ने प्रमोट भी किया। तो बड़ी बात तो यही है कि जो शिवाजी मराठा इन लोगों के सम्मान की बात करते रहे, उन्हें ये पसंद आ रही है फिल्म, जबकि जो हमेशा से मुसलमानों की बात करते रहा वही कांग्रेस की पीढ़ी के नेता हैं जो कि सेकुलरिज्म के नाम पर हिंदुओं को दबाता रहा है, उन लोगों को ये फिल्म पसंद नहीं आ रही है। और इसके पीछे की बड़ी वजह यही है, क्योंकि इन लोगों को दिखाना है कि हम मुसलमानों के साथ हैं।
जी।
अब इनसे सवाल पूछना चाहिए, बिल्कुल ढूंढ रहे हैं, और इन लोगों से यही सवाल पूछना चाहिए कि आखिरकार आपकी सरकार रही, लगातार कांग्रेस और एनसीपी की सरकार रही, तो उस समय कौन सी ऐसी फिल्म बनी शिवाजी के ऊपर, क्यों नहीं प्रमोट किया गया शिवाजी को, जिससे कि ये पता चल सके कि महाराष्ट्र में सुराज के लिए शिवाजी ने औरंगजेब के खिलाफ कैसे छेड़ा था जंग।
मतलब फिल्म में भी राजनीतिक फायदा ढूंढ रहे हैं।
उन्होंने बताना चाहिए कि शिवाजी के महिमा मंडन के लिए इन लोगों ने कितनी फिल्में बनाई। अभी दो साल के अंदर हिंदुस्तान में, महाराष्ट्र में भी, मराठी में भी, हिंदी में भी सिनेमा बन रहा है जो हिंदुत्व के योद्धाओं के ऊपर है। अगर पृथ्वीराज चौहान के ऊपर फिल्म बन रही है, इन लोगों को दिक्कत होगी। इन लोगों को अच्छा क्या लगेगा, गजनी को ज्यादा दिखाया जाए, गोरी को ज्यादा दिखाया जाए, उन लोगों के खिलजी के ऊपर फिल्म बनाओ जिसमें खिलजी को बड़ा योद्धा दिखाओ जो जीतता रहा है, हारने वाला नहीं है। इन लोगों को वही फिल्में पसंद है। अब जो फिल्में बन रही है उन फिल्मों में ये दिखाया जा रहा है कि हिंदुस्तान के हिंदू योद्धाओं ने कैसे इन मुस्लिमों को धूल चटाई थी। अब इतिहास की बात जहां तक है तोड़ मरोड़ कर पेश करने की, तो ये वही पौध हैं जो इतिहास के उन तोड़े मरोड़े हुए पन्नों को पढ़ते आए हैं, जो वामपंथी इतिहासकारों ने लिख दिया वही चीज पढ़ के अब उसी को सच मानने लगे हैं। इसीलिए इस फिल्म का विरोध कर रहे हैं ताकि जिनको खुश करना चाहते हैं वो समझ लें कि इस फिल्म में मुसलमानों को मारा गया है, भगाया जा गया है, वो हार दिखाई गई है, तो उस फिल्म का विरोध करना उनके समर्थन करने के जैसा है। सामने में नहीं आ सकते, इसलिए ये लोग बैकफुट पर आए हुए हैं और शिवाजी के नाम पर हिंदुत्व का विरोध कर रहे हैं। शिवाजी का नाम लेना इसलिए जरूरी इन लोगों के लिए है क्योंकि महाराष्ट्र में राजनीति करना है तो शिवाजी महाराज को रखना पड़ेगा केंद्र में, और अब चलने वाला नहीं है। जिस जो स्थिति है, जिस तरीके से गुंडागर्दी दिखाई गई है, उसके खिलाफ अभी देवेंद्र फडणवीस ने बोल दिया है ये लोकतांत्रिक तरीका नहीं है, सबके खिलाफ कार्रवाई होगी और वहां भी योगी का मॉडल चलाया जाएगा। इन लोगों के सीसीटीवी फुटेज निकाले जाएंगे और सबके चेहरे पहचाने जाएंगे, इन लोगों को पकड़ा जाएगा और सबको बुक किया जाएगा। जितने भी नुकसान हुआ है उसकी भरपाई भी की जाएगी, क्योंकि गृह मंत्रालय देवेंद्र फडणवीस के पास है और लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन उन्हीं को देखना है। इसलिए पवार और पूरे एनसीपी कांग्रेस की कॉन्स्पिरेसी जो रही है हिंदुओं के खिलाफ, ये सामने में दिखाई पड़ रही है और इसके पीछे की मानसिकता साफ हो गई है, क्योंकि शिवाजी को बचाना नहीं है, मुस्लिमों को दिखाना है और मुसलमानों को सुरक्षित रखना है। इसलिए ऐसी फिल्में जो बन रही है उसका विरोध किया जा रहा है।
बिल्कुल, और ऐसे लोगों के खिलाफ एक्शन भी जरूर लेना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया समझाने के लिए।
बिल्कुल लेना चाहिए। धन्यवाद।
तो देश में एक बार फिर से ऐतिहासिक फिल्म को लेकर बवाल शुरू हो गया है। अब बवाल Marathi Film Har Har Mahadev को लेकर हो रहा है। Film Har Har Mahadev में शिवाजी महाराज के सेनापति बाजी प्रभु देशपांडे की कहानी दिखाई गई है। प्रभु देशपांडे ने 300 सैनिकों की सेना के साथ 12,000 बीजापुरी सैनिकों से युद्ध लड़ा था। हालांकि क्रिटिक्स और दर्शकों को दोनों को ही ये फिल्म काफी पसंद आ रही है, लेकिन प्रदर्शन कर रहे लोगों का कहना है कि फिल्म में Chhatrapati Shivaji के चित्रण को गलत रूप से दिखाया गया है और इसी वजह से फिल्म के विरोध के साथ-साथ राजनीति भी शुरू हो गई है। फिल्म पर आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। आज के हमारे शो महाराष्ट्र फाइल्स में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।